नमस्कार दोस्तों, gk suresh Choudhary channel में आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले Rajasthan के कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चनों की और अपनी gk quiz नंबर चल रही है 19। ठीक है दोस्तों, तो पहले क्वेश्चन की बात करें, Rajasthan का सबसे व्यस्तम राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है, यानी कि सबसे व्यस्तम राष्ट्रीय राजमार्ग बताना है। एन एच पंद्रह, एन एच बारह, एन एच आठ और एन एच चौदह। तो दोस्तों तो सबसे व्यस्तम है वह है एन एच आठ। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और अगला क्वेश्चन है, Rajasthan का वह वन्य जीव अभ्यारण्य जहां राज्य का प्रथम जैविक उद्यान विकसित किया जा रहा है, यानी कि प्रथम बताना है जैविक उद्यान जहां विकसित किया जा रहा है वो प्रथम बताना है। नाहरगढ़ वन्य जीव अभ्यारण्य, दर्रा वन्य जीव अभ्यारण्य, सरिस्का वन्य जीव अभ्यारण्य, सीता माता वन्य जीव अभ्यारण्य। तो दोस्तों तो जो जहां जैविक उद्यान विकसित किया जा रहा है प्रथम वो है नाहरगढ़ जयपुर। ये दोस्तों नाहरगढ़ पड़ता है जयपुर में। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है दोस्तों, Rajasthan में मथराना कला का प्रधान केंद्र, जो मथराना कला है इसका प्रधान केंद्र पूछ रहा है, जैसलमेर, बांसवाड़ा, सवाईमाधोपुर और बीकानेर। तो दोस्तों मथराना कला का प्रधान केंद्र है बीकानेर। साथ ही साथ दोस्तों अपने चैनल gk suresh Choudhary को भी आप भी सब्सक्राइब कर लेना। ठीक है दोस्तों, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन भी बहुत ही बढ़िया है दोस्तों, मर्त नदी के बारे में पूछ रहा है कि Rajasthan की किस नदी को मर्त नदी के नाम से जाना जाता है? सुकड़ी, कांतली, घग्गर, मंथा नदी। तो दोस्तों जो मर्त नदी है, जो मर्त नदी है वो घग्गर नदी को कहा जाता है, इसे नट नदी भी कहा जाता है। ठीक है, और इसे द्वेषवती नदी भी कहा जाता है और साथ ही साथ इसे कहते हैं जो वैदिक सरस्वती नदी है वो भी घग्गर नदी को कहते हैं। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला जो क्वेश्चन है ये रेगिस्तान के बारे में प्रश्न पूछा है, Rajasthan में रेगिस्तान किस क्षेत्र में पाया जाता है, यानी कि क्षेत्र का नाम पूछ रहा है, पूर्वी क्षेत्र, उत्तरी पूर्वी क्षेत्र, दक्षिणी पूर्वी क्षेत्र और पश्चिमी क्षेत्र। तो दोस्तों सबको पता है जो थार का मरुस्थल है पश्चिमी Rajasthan के पश्चिमी क्षेत्र में स्थित है या विस्तृत है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन वही राष्ट्रीय राजमार्ग से संबंधित क्वेश्चन है, Rajasthan के किस जिले से सर्वाधिक राष्ट्रीय राजमार्ग गुजरते हैं? सर्वाधिक राष्ट्रीय राजमार्ग गुजरने वाला जिला बताना है, कोटा, जयपुर, अजमेर और जोधपुर। तो दोस्तों सर्वाधिक राजमार्ग गुजरते हैं अजमेर जिले से। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन, बेणेश्वर व गलियाकोट किस नदी के किनारे बसे हुए हैं? चंबल, बनास, माही और गंभीर। तो दोस्तों जो गलियाकोट और बेणेश्वर हैं वो माही नदी के किनारे बसे हुए शहर हैं। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन जो है ये झालावाड़ में वह झालावाड़ व गागरोन, जो गागरोन व झालावाड़ है किस नदी के किनारे बसे हुए हैं? परवन, पार्वती, चंबल और काली सिंध। तो दोस्तों जो झालावाड़ और गागरोन है ये काली सिंध नदी के किनारे बसे हुए हैं। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन भी बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है दोस्तों। सुकड़ी और गुइया ये दो जो नदियां हैं किनारे किस शहर स्थित है? यानी कि सुकड़ी और गुइया नदी के किनारे कौन सा शहर स्थित है? सोजतपाली, सुमेरपुर पाली, बयाना भरतपुर, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों गुइया और सुकड़ी के ऊपर है सोजत पाली। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे एक दुर्ग भी है जिसका नाम है सोजत दुर्ग। ठीक है, और जो सोजत है ये, ये सोजत ये दोस्तों मेवाड़ और मारवाड़ का जो केंद्र बिंदु था ये सोजत को ही माना जाता है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला जो क्वेश्चन है ये अजमेर से संबंधित नाग पहाड़ से है। अजमेर के नाग पहाड़ में कौन सी नदी निकलती है? अजमेर में स्थित एक नाग पहाड़ है, वहाँ से कौन सी नदी निकलती है? माही, पार्वती, काली सिंध और लूनी। दोस्तों सबको पता है जो अजमेर में नाग पहाड़ है उससे लूनी नदी निकलती है। इसे आदि खारी, आदि खारी व आदि मीठी नदी भी बोलते हैं। ठीक है दोस्तों, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला जो क्वेश्चन है ये निम्नलिखित में से मध्य प्रदेश के धार जिले से कौन सी नदी निकलती है? दोस्तों ये क्वेश्चन भी नदी से संबंधित है। तो कौन सी नदी निकलती है? माही, बनास, बेड़च और कोठारी। तो दोस्तों मध्य प्रदेश के धार जिले से माही नदी निकलती है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला जो क्वेश्चन है दोस्तों, अगला क्वेश्चन है Rajasthan का कौन सा शहर कोठारी नदी के किनारे बसा हुआ है? यानी कि एक शहर जो Rajasthan का शहर है या जिला मान लो, जिला केंद्र, वो कोठारी नदी है, इस कोठारी नदी के किनारे बसा हुआ है। झालावाड़, भीलवाड़ा, कोटा और राजसमंद। तो दोस्तों कोठारी नदी के किनारे भीलवाड़ा शहर स्थित है। साथ साथ दोस्तों और बता दूं आपको, मेजा नदी के ऊपर, सॉरी मेजा बांध है कोठारी नदी के ऊपर। इसका प्रश्न बहुत बार प्रश्न पूछा हुआ है Rajasthan police में। किस नदी पर मेजा बांध स्थित है? कोठारी नदी। किस, कौन सा मेजा बांध कौन सी नदी पर है? कोठारी नदी पर। ये मतलब घुमा फिरा के यही प्रश्न पूछा हुआ है, दो तीन बार पूछ लिया। अगला जो क्वेश्चन है दोस्तों, Rajasthan की बनास नदी से संबंधित क्वेश्चन है कि जो Rajasthan की बनास नदी है वो कहाँ से निकलती है? ऑप्शन है जनापाव की पहाड़ियाँ, यहाँ से नहीं निकलती दोस्तों, चंबल नदी निकलती है यहाँ से, तो खमनोर की पहाड़ियाँ, गुड राइट आंसर है दोस्तों ये। तो दोस्तों जनापाव से निकलती है चंबल, खमनोर से निकलती है बनास, बैराट से निकलती है बाणगंगा, नाग पहाड़ से निकलती है लूनी। तो दोस्तों अपने को पूछा है कि कौन सी नदी? बनास नदी। तो बनास नदी निकलती है खमनोर की पहाड़ियाँ जो कहाँ पे हैं दोस्तों? राजसमंद में।
उसके बाद अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन बैराट की पहाड़ियों से संबंधित पूछा हुआ है कि बैराट की पहाड़ियों से कौन सी नदी निकलती है। जो बैराट की पहाड़ियाँ हैं कौन सी नदी निकलती है? माही, बेड़च, बाणगंगा और सोम। सोम नदी तो नहीं निकलती दोस्तों, सोम नदी तो बिच्छामेड़ा की पहाड़ियों से निकलती है। तो दोस्तों बैराट की पहाड़ियों से मैंने बताया था बाणगंगा निकलती है। ये अजमेर के धार जिले से निकलती है, ये गोगुंदा की पहाड़ियों से निकलती है, बैराट की पहाड़ियों से निकलती है और सोम निकलती है दोस्तों बिछामेड़ा से। ये हो गए। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा बाणगंगा नदी। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन सीधा सा पूछ ही लिया अभी जो हमने आंसर बताया था। उदयपुर में गोगुंदा की जो पहाड़ियाँ हैं उनसे कौन सी नदी निकलती है? लोनी, बेड़च, सोम और कोठारी। तो दोस्तों जो गोगुंदा की पहाड़ियाँ हैं ये यहाँ से कौन सी नदी निकलती है? सोम नदी निकलती है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। तो अगला क्वेश्चन भी बहुत ही बेहतर क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन क्या बोल रहा है? Rajasthan का वह वन्य जीव अभ्यारण्य जहाँ राज्य का प्रथम जैविक उद्यान विकसित किया जा रहा है। दोस्तों ये क्वेश्चन पहले भी आ गया है, इसका आंसर होगा नाहरगढ़ वन्य जीव अभ्यारण्य। ठीक है, पहले भी आया था ये क्वेश्चन। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। जो इस सीरीज का जो सबसे बेहतर क्वेश्चन है दोस्तों वो ये है, और ये क्वेश्चन आपको आना ही चाहिए। बाकी दोस्तों नॉर्मल क्वेश्चन है, सबको आते हैं, ये प्रश्न आना चाहिए। कर्नाट बांध किस नदी किस झील से संबंधित है? जो कर्नाट बांध है किस झील से संबंधित है? धावनते है कि इस झील के किनारे मोती नगरी है जिस पर राणा प्रताप का स्मारक है। दोस्तों बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है दोस्तों। डीडवाना नागौर, फतेह सागर झील उदयपुर, नक्की झील सिरोही, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों जो राणा प्रताप का स्मारक बना हुआ है वो है फतेह सागर झील उदयपुर। तो दो नंबर आंसर इसका राइट आंसर होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन मानसून से संबंधित क्वेश्चन पूछा हुआ है। Rajasthan में मानसून हवाओं का प्रत्यारोपण किस समय होता है? यानी कि जो मानसून हवाएं होती हैं उनका प्रत्यारोपण पूछ रहा है दोस्तों। लौटता हुआ मानसून, प्रत्यारोपण, इस प्रकार से पूछते हैं ना, तो प्रत्यारोपण मानसून का। अब दोस्तों जो मानसून का प्रत्यारोपण अक्टूबर नवंबर में, जून जुलाई में, जनवरी फरवरी में और अप्रैल में, इस प्रकार से पूछ रहा है। तो दोस्तों इसका जो आंसर होगा प्रत्यारोपण का, हवाओं का प्रत्यारोपण, ये होगा अक्टूबर नवंबर में जो Rajasthan में मानसून हवाओं का प्रत्यारोपण होता है, तो ये होता है अक्टूबर नवंबर में। साथ ही साथ दोस्तों अपने चैनल पे बने रहने के लिए हमारे चैनल gk suresh Choudhary को सब्सक्राइब कर लेना, पास में स्थित बेल आइकन को भी प्रेस कर देना। हम लोग दोस्तों अंत में एक क्वेश्चन पूछते हैं जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना होता है। तो दोस्तों आज का अपना एक क्वेश्चन है, कि Rajasthan में एक नदी आती है, मतलब जो Rajasthan के उत्तरी क्षेत्र में आती है, और उस नदी का नाम भी आपको मैं बता देता हूँ। उस नदी का नाम है घग्गर। ये जो घग्गर नदी है दोस्तों, ये घग्गर नदी Rajasthan के कौन से स्थान पर प्रवेश करती है, स्थान का नाम बताना है। ये आज का क्वेश्चन है, स्थान का नाम बताना। घग्गर नदी का Rajasthan में जब प्रवेश करती है उस स्थान का नाम बताना है। कमेंट बॉक्स में इसका आंसर देना। धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ रहे दोस्तों।